So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आपके PhonePe Business Account अगर आपका नहीं बनता है, फ़ोन पे जो बिज़नेस होता है, अगर बिज़नेस अकाउंट आपका नहीं बन पा रहा है तो कैसे आप इसे ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। अगर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है, लाइक अगर आपको ओटीपी की प्रॉब्लम आ रही है, इंटर your mobile number जो पहले आपको ऑप्शन आता है वेरीफाई करने में, अगर आपको ओटीपी नहीं आती है तो यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि जो आपका मोबाइल नंबर आप यहाँ पे डाल रहे हैं उसमें जो है आपका रिचार्ज रहना ज़रूरी है। अगर आपके मोबाइल नंबर पे रिचार्ज नहीं है तो आपको वेरीफाई के लिए वेरिफिकेशन कोड नहीं आ पाएगा और आप अपना बिजनेस अकाउंट नहीं बना पाएंगे। ठीक है, ये काफ़ी लोग यही स्टेप में फेल हो जाते हैं, तो ये आपको देखना है। सेकेंड, अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है आप लोगों को तो आपको, आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना होगा। यहाँ पे हम लोग सर्च कर लेंगे फ़ोनपे बिजनेस, ठीक है, और फ़ोनपे बिजनेस में अगर कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आपको अपने फ़ोनपे बिजनेस को अपडेट करना है। ठीक है, then third, अगर ये तरीके आप लोगों ने यूज़ कर लिए फिर भी आपकी प्रॉब्लम नहीं आती है, वेरिफिकेशन कोड वाली तो प्रॉब्लम आती ही आती है अगर आपके पास रिचार्ज नहीं है तो, इसके अलावा ऐसी कोई प्रॉब्लम्स नहीं आती। बट अगर ऐप का फॉल्ट होगा तो आप अपने मोबाइल के सेटिंग्स में जाइए, then आप ऐप्स पे क्लिक करिएगा, यहाँ पे हम लोग सर्च कर लेंगे फ़ोन पे बिजनेस। ठीक है, ये आ चुका है फ़ोन पे बिजनेस। सिंपल हम इसके स्टोरेज पे जाएंगे एंड आप इसका डाटा क्लीन कर दीजिएगा। डाटा क्लीन करने के बाद अब आप लोग अपना अकाउंट क्रिएट करने का ट्राई करिए और जो भी मोबाइल फ़ोन में आप लोग बिजनेस अकाउंट को यूज़ करना चाहते हैं उसमें आपका सिम कार्ड रहना अनिवार्य है। अगर आपका सिम कार्ड नहीं है उसमें तो आप बिजनेस अकाउंट को क्रिएट नहीं कर पाएंगे। सिंपल आपको इन चीज़ों का ध्यान देना है, then आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप ठीक कर, कर पाएंगे। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.